हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नीमा और मैं स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। आज मैं आपके लिए लाई हूँ कुछ ऐसे सेंटेंसेस जो क्लास में क्लास टीचर बहुत यूज़ करती है। तो अच्छा होगा अगर आप अपने बच्चों को ये पहले से समझाएँ कि इसका मतलब क्या है। सबसे पहले स्टार्ट किया जाता है ग्रीटिंग वर्ड्स के साथ, जो होते हैं good morning, good morning everyone या हेलो एवरीवन। टीचर क्लास में आते ही सबसे पहले बच्चों को यही बोलती हैं। इसके बाद टीचर बच्चों से पूछती है how are you, how are you today. देखिए, बहुत अच्छा होता है अगर हम ये सब सेंटेंसेस बच्चों को घर में भी इंट्रोड्यूस करवा दें, ताकि बच्चा टीचर के सामने अनकंफर्टेबल फील ना करे। जब भी क्लास में टीचर वाइट बोर्ड पे बच्चों को कुछ भी लिख के दिखाती है तो बोलती है look at the white board, white board की तरफ देखो, look at the white board. फिर टीचर बोलती है काम को कॉपी में नोट करने के लिए इसे अपनी नोटबुक में लिखो, write this down in your notebook. Class में कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो हमेशा बात करते रहते हैं, तो मैम बोलती है हु इज टॉकिंग, कौन बात कर रहा है, हु इज टॉकिंग। क्लास में कई बार टीचर कुछ क्वेश्चन पूछती है बच्चों से तो बोलती है अपना हाथ उठाओ, raise your hand, if you know the answer raise your hand. बच्चों को कई बार कुछ चीज पढ़ाते हुए मैम बोलती है मेरे बात दोहराएं, रिपीट आफ्टर मी, जोर से पढ़ो, read out loud. Open your bag या क्लोज योर बैग। ओपन और क्लोज का मतलब बच्चे को जरूर बताइएगा क्योंकि ये मैम बहुत ज्यादा यूज करती है। Open your bag, close your bag या open your notebook, close your notebook. जिस तरीके से ओपन और क्लोज बच्चे को समझाना है उसी तरीके से हमें बताना है गिव और take. Take your book, give me your notebook. इस तरीके के वर्ड्स बच्चे को जरूर समझाइए, गिव, टेक, ओपन, क्लोज। जब मैम बच्चों को कोई नया लेसन इंट्रोड्यूस करवा रही होती है तो मैम बोलती है is everybody ready to start, क्या सब तैयार हैं? क्योंकि होता क्या है ना, क्लास में इतने सारे बच्चे होते हैं तो सब बच्चे एक साथ नहीं पढ़ पाते हैं। कोई अपनी पेंसिल निकाल रहा है, कोई अपनी कॉपी निकाल रहा है, तो मैम को पूछना बहुत ज़रूरी हो जाता है is everybody ready to start. जब बच्चे सब तैयार हो जाते हैं तो टीचर बोलती है I think we can start now, मतलब मुझे लगता है कि अब हम शुरू कर सकते हैं। कई बार बच्चे अपना बैग गिरा देते हैं तो मैम बोलती है पिक अप योर बैग। अब ये बैग की जगह पे वाटर बोतल के लिए भी यूज़ हो सकता है, पेंसिल बॉक्स के लिए भी यूज़ हो सकता है, तो बच्चे को पिकअप मतलब ज़रूर बताइए।
जब बच्चे क्लास में बहुत ज़्यादा शोर कर रहे होते हैं ना तो एक लाइन मैम ज़रूर बोलती है फिंगर ऑन योर लिप्स मतलब अपने मुँह पर उंगली रखो, अपने होठों के ऊपर अपनी फिंगर रखो फिंगर ऑन योर लिप्स छुट्टी के टाइम पे या फिर जब बच्चों को प्लेग्राउंड ले जाया जा रहा होता है तो मैम बच्चों को बोलती है स्टैंड इन अ लाइन मतलब एक लाइन में खड़े हो जाओ। स्टैंड इन अ क्यू दोनों का मतलब एक ही है स्टैंड इन अ लाइन एक लाइन बना के खड़े हो जाओ। क्लास में जब कुछ बच्चे शोर कर रहे होते हैं ना तो मैम बोलती है stop talking and be quiet मतलब बोलना बंद करो और शांत हो जाओ। Stop talking and be quiet lunch period के बाद मैम कई बार बच्चों को बोलती है wash and wipe your hands क्योंकि बच्चे खाना अपने हाथों पे लगा के रखते हैं तो बोलती है हाथ धोकर और अपने हैंकी से अपने हाथ पोछो, हाथ धोकर आओ। Wash and wipe your hands छुट्टी से पहले बच्चों को मैम बोलती है close your book pack your things away मतलब अपना बैग अपनी बुक्स बंद करो और अपनी बुक्स को और अपने सामान को बैग में पैक करो। Close your books pack your things away और एक सेंटेंस जो बच्चों को बहुत सुनने में अच्छा लगता है वो होता है that's all for today you can go now मतलब आज के लिए बस इतना ही, अब आप अपने घर जा सकते हो। अगर ये वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा है तो इसे लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा जिस भी टॉपिक पर आप वीडियो देखना चाहते हैं। Don't forget to like share and subscribe to my channel. Thank you. Thanks for watching.